राधे राधे फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल mereladdunatkhatbahut पे। तो देखिए फ्रेंड, आज हमने लड्डू गोपाल जी की बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनाई है कॉटन फैब्रिक से। जो कपड़े हमारे पास बच जाते हैं ना, जिसके छोटे छोटे टुकड़े बच जाते हैं, तो उससे पूरा सेट करके हमने इस तरह की ड्रेस बनाई है। तो चलिए पहना के बताती हूँ मैं। इसकी चोली इसके साथ ही सेट है, इस तरह से आप पहना सकते हैं। प्लेन कपड़ा अगर आपके पास बचा हुआ नहीं हो ना, तो प्लेन फैब्रिक को भी ज्वाइन करके और प्रिंट वाले फैब्रिक के साथ आप ये मस्त सुंदर सी ड्रेस बना सकते हैं लड्डू गोपाल जी के लिए। और कॉटन का ही फैब्रिक है ये, प्रिंट वाला भी हो और प्लेन भी, ठीक है। अस्तर का है वो वाला प्लेन वाला। और इस तरह से डोरी की मदद से आप बिल्कुल सेट कर सकते हैं इस घेर को। तो दो तीन चार नंबर लड्डू गोपाल जी को आराम से ये ड्रेस पहना लेंगे। देखिए बहुत ही सुंदर सी प्यारी सी ड्रेस बनी है ये, और बिल्कुल भी ऐसी नहीं लगेगी कि आपने बचे हुए ना फैब्रिक से ये ड्रेस बनाई है। आपको ऐसी लगेगी कि ये आपने पूरी अच्छे से कट करके आराम से इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग ये ड्रेस बनाई है। देखिए मैचिंग पगड़ी भी बनाई है हमने लड्डू गोपाल जी के। ओवरऑल लुक ये है ड्रेस का। लड्डू गोपाल जी का कैसा लग रहा है आपको लड्डू गोपाल जी, कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, चैनल को शेयर ज़रूर करना। और अगर आपके पास ये फैब्रिक नहीं हो ना, टुकड़े वगैरह बचे नहीं हो ना, तो आप नए ना टुकड़े वगैरह से भी बना सकते हैं, ठीक है, नए फैब्रिक से भी बना सकते हैं। चलिए देख लेते हैं किस तरह से बनाइए। तो ये देखिए इस तरह के फैब्रिक हमारे पास बच जाते हैं बहुत सारी ड्रेस बनाते समय, तो अलग अलग प्रिंट के हम मेरे पास बच गए थे। तो इसको यूज़ करने का सबसे आसान तरीका था कि इससे हम ड्रेस बनाए। चलिए मेजरमेंट बताती हूँ। दो इंच इसकी चौड़ाई है और लंबाई साढ़े तीन इंच है, लगभग साढ़े तीन इंच लेंगे हम इसको। और ये तीनों फैब्रिक की लंबाई चौड़ाई इक्वल ही रहेगी, हमें इसको ज्वाइन करके ही ड्रेस बनाने वाले हैं इस बार। तो देखिए इस तरह से हमने तीनों फैब्रिक ले लिए, एक प्लेन है और दो प्रिंट वाले हैं, तीनों कॉटन के हैं। और इनके हमें आठ आठ पीस लेने हैं, तीनों फैब्रिक के हमें आठ आठ पीस लेने हैं। देखिए इन तीनों के आठ आठ पीस ले लिए। अब इनको ज्वाइन करके बताती हूँ मैं किस तरह से आपको पट्टी लंबी सारी बनानी है। तो प्रिंट वाला लेंगे, फिर एक प्लेन लेंगे, इसको आपस में ज्वाइन करके इस तरह इसके ऊपर रखकर स्टिच कर देंगे। सीधी तरफ से ही ज्वाइन करना है और फिर एक इंच का मार्जिन देते हुए, थोड़ा सा इंच का मार्जिन देते हुए इसको स्टिच कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से ये जॉइंट हो जाएगा। जॉइंट होने के बाद देखिए यहाँ से एक्स्ट्रा पट्टी डोरी वगैरह जो भी हो ना आपको कट करके हटा देना है। ये देखिए यहाँ से हो गया जॉइंट प्लेन। अब एक प्रिंट वाला ले लेंगे, तो प्लेन बीच में रखेंगे हम और इसको जॉइंट करेंगे। तो आप अपने चॉइस से भी इसको जॉइंट कर सकते हैं, प्रिंट प्रिंट का अलग भी कर सकते हैं, या फिर आपके पास सिर्फ प्रिंट वाले ही फैब्रिक हो तो उसके अकॉर्डिंग भी आप ड्रेस बना सकते हैं। बस ये पीस कट कर लें, उसके अकॉर्डिंग भी ये ड्रेस बन जाएगी आराम से। तो मैंने इस तरह से ये थ्री पीस जॉइंट कर लिया आपस में। अब चलिए फटाफट जॉइंट कर लेते हैं। किसी के पास प्रिंट वाला नहीं हो, प्लेन हो तो प्लेन फैब्रिक से भी बना सकते हैं। तीन अलग अलग कलर के प्रिंट वाला ले लें या प्लेन ले लें, उसको इस तरह से जॉइंट करते हुए लंबी सारी पट्टी तैयार कर लेंगे। तो मैं आपको लंबाई चौड़ाई बता दूंगी कितनी रहेगी ये पट्टी की। तो थर्टी सेवन इंच की हमारी ये पट्टी तैयार हो गई थी। ये देखिए हमने लंबी सारी एक पट्टी तैयार कर ली पूरी जॉइंट करके और बहुत ही सुंदर सी तैयार हुई है। मैंने प्रिंट का बीच में ही रखा है और प्लेन साइडों में रखा है। तो इस तरह से हमारी ये जॉइंट हो गई है सारी पट्टियाँ। प्लेन की पट्टियाँ हमारे को ज़्यादा लगी है और प्रिंट वाली की कम लगी है। ये देखिए मेरे पास इस तरह की लेस है, ये गोटा पत्ती गोटे की, तो प्लेन लेस है ये। आप इसकी जगह कोई सी भी कॉटन की लेस वगैरह भी लगा सकते हैं और अगर नहीं लगाना चाहें तो ऐसे भी स्टिच कर सकते हैं। इस पर प्रेस करके आप फिर इस तरह से पट्टी को ड्रेस के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह से गोटे वाली, ये बहुत ही सस्ती आती है, बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे आती है, आप आराम से इसको ख़रीद सकते हैं और इससे ड्रेस बनाना बहुत ही आसान होता है। देखिए इस तरह से हम जो जॉइंट भाग है ना उस पर बस इसको गोटे को लगाते जाएंगे और स्टिच करते जाएंगे। पूरी पट्टी में हमें इस तरह से जॉइंट जो करा है ना वो उसी हिस्से पे लगा के इस तरह से तैयार कर लेंगे। देखिए मैंने तैयार कर लिया पूरी, बहुत ही सुंदर सी हमारी ये पट्टी तैयार हो गई है। ये देखिए अब हमें इसको साइडों से फोल्ड करते हुए नीचे से फोल्ड करेंगे, थ्री साइड से फोल्ड करते हुए थोड़ा थोड़ा और फिर इसको स्टिच कर लेंगे। देखिए बिल्कुल ही सरल थी, सिंपल सी ड्रेस बनाएंगे हम और झटपट बन जाएगी और हमारे सारे कपड़े यूज़ हो जाएंगे और लड्डू गोपाल जी की सुंदर सी एक ड्रेस तैयार हो जाएगी। कभी-कभी हमारे पास इस तरह के ड्रेस के कपड़े बच जाते हैं, हम ड्रेस अक्सर सीते रहते हैं तो बहुत सारे ऐसे होते हैं कि क्या ड्रेस बनाए उससे, तो छोटे भी होते हैं, तो इस तरह से आप ड्रेस बना सकते हैं। देखिए नीचे से थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा सिलना, आप बिगनर है ना तो आराम आराम से सिएँ, आपको बनाना भी स्टेप बाय स्टेप आ जाएगा। इस तरह से आप पूरी वीडियो अगर आप रिकॉर्डिंग हुई भी देखेंगे ना तो मैं सारी चीज़ें रिकॉर्ड करती हूँ ताकि आपको कोई भी तरह की डिफ़िकल्टी नहीं हो। अब गोटा इस तरह से लगाएंगे, देखिए दोनों साइड में ले लगाना है हमें और नीचे से भी लगाना है। देखिए इस तरह से जॉइंट कर लेंगे, कोने पे इस तरह से बिठा देंगे और पूरा नीचे से स्टिच कर लेंगे। अगर आपके पास ये गोटा वाला लेस नहीं हो ना तो आप प्लेन लेस, कोई सी भी पतली सी लेस हो ना वो भी लगा सकते हैं। और अगर आप जॉइंट में लगाना नहीं चाहते ना ऊपर सामने पट्टी में तो आप नीचे ज़रूर लगाएं ताकि वो स्टिच दिखे नहीं। स्टिच दिखेगी तो फिर वो अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए नीचे के साइड हैवी लेस भी लगा सकते हैं आप। जिस तरह भी चाहें आप अपने अकॉर्डिंग इस पीस को बिठाकर और ड्रेस बना सकते हैं। देखिए मेरे पास ये प्लेन था ना गोटा, इसी से मैं लगा लूँगी और इसी से बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बन जाएगी। बहुत ही कम सामान से हम ये ड्रेस बनाने वाले हैं, इसमें ज़्यादा सामान की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी हमें। बस ये हमें पीस चाहिए और ये गोटा चाहिए, इसी की मदद से हम पूरी ड्रेस तैयार कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल ही झटपट तैयार हो जाएगी हमारी ये पट्टी। बस ये पट्टी तैयार हो जाएगी ना तो ड्रेस बनाना झटपट तैयार हो जाएगा आपका। तो बस ये पीस को जोड़ने में इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, इसके अलावा ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इस ड्रेस को बनाने में। ये देखिए इस तरह से कोना बिठाते हैं, एक सुई को थोड़ा सा अटका लेते हैं, अटकाने के बाद इसको फिर स्टिच करेंगे ना तो कोना भी आराम से बैठ जाएगा। यहाँ से कट कर देते हैं। ये देखिए हमारी बहुत ही प्यारी सी ये पट्टी तैयार हो गई है।
लगी नहीं रही, हमने ज्वाइन करके बनाई है। अब आपको प्लेट्स कैसे डालनी है, देखिए लास्ट वाला भाग को इस तरह फोल्ड कर देंगे और शुरू वाले को इस तरह से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर बिठा लेंगे। तो हमने जो फैब्रिक लगाया ना उसी के अकॉर्डिंग प्लेट्स डालनी है। देखिए बहुत पूरा अंदर चला जाएगा वो फैब्रिक और बिल्कुल ही पास पास हमें प्लेट्स डालनी है। देखिए इस तरह से पैटर्न पूरा इस तरह का ही रखना है, हमें बिल्कुल भी इसको बड़ा नहीं करना है और आपस में ज़्यादा जॉइंट नहीं करना है। बस हमें जितनी जितनी फैब्रिक होगा ना ये पूरा फोल्ड करते हुए स्टिच करते जाएंगे। पूरी पट्टी को इकट्ठा कर लेंगे, दो दोनों पट्टियों को बिठाते हुए देखिए तीनों फैब्रिक के जो पट्टियां हैं ना इसको बिठाते हुए इस तरह से फोल्ड कर देंगे। तो ये हमारा तैयार हो जाएगा फैब्रिक। अब इसकी चौड़ाई भी मैं आपको बता दूंगी लगभग कितनी बैठेगी, तो आप अपने लड्डू गोपाल जी के हिसाब से इसको लेके और बना सकते हैं। लंबाई चौड़ाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं और इसका कमर का साइज़ भी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं अपने लड्डू गोपाल जी के हिसाब से। देखिए कभी-कभी क्या होता है, कभी हमें छोटी ड्रेस बहुत अच्छी लगती है जो बड़े लड्डू गोपाल जी के लिए बनानी होती है, तो हम उनके लड्डू गोपाल जी के पुरानी ड्रेस के अकॉर्डिंग मेजरमेंट लेके उनको बना सकते हैं। और छोटे लड्डू गोपाल जी के लिए भी आराम से बन जाती है ड्रेस है, कोई डिफ़िकल्टी नहीं होती। एक दो बार आप ट्राई करेंगे ना तो ये बनाना आसान हो जाएगा और आप अपने लड्डू गोपाल जी के लिए अपनी ये सेवा प्रदान कर सकते हैं। देखिए हमने पूरा स्टिच कर लिया और पूरा इकट्ठा होने के बाद छः इंच की इसकी चौड़ाई बैठी है। तो इसलिए मैंने बोला था दो तीन चार नंबर लड्डू गोपाल जी को आराम से पहना लेंगे। कमर पट्टी दो इंच की हमने काट ली थी प्लेन वाली, आपके पास जो भी फैब्रिक है उसके अकॉर्डिंग कट कर लें, उसको बैक साइड से लगाना होता है तो इस तरह से सेट कर लें। देखिए इस तरह से सेट कर लें, तीनों फैब्रिक को अच्छे से सेट कर लें, क्योंकि फिर क्या होता है कि शुरुआत में सेट करके लगाते हैं ना तो बार बार इसको खोलना नहीं पड़ता हमें। धीरे धीरे करके स्टिच करें, कोई भी चीज़ होती है ना तो बार बार खुलने से क्या होता है फैब्रिक ख़राब हो जाता है और फिर अच्छी सी फिनिशिंग नहीं बैठती है ड्रेस पे। तो आप धीरे धीरे करके स्टिच करें, पर आराम आराम से ही करें, पर बिल्कुल ही सफाई से और एक एक स्टेप को फॉलो करते रहें। देखिए हमने इस तरह से स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद इसे हमें सीधी साइड पलटना है, उससे पहले हम डोरी तैयार कर लेंगे। डोरी तैयार इसलिए कर रहे हैं कि डोरी से क्या होगा, लुक अलग आ जाएगा ड्रेस का और कॉम्बिनेशन में अच्छा बैठेगा। तो इसके धागों को कट करते हुए हम डोरी तैयार कर लेते हैं। तो मैंने दो इंच लंबाई चौड़ाई की है, छोटी सी पट्टी ली है, इसको हमने ट्रायंगल शेप में ले लिया है, इसको फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद इस पर भी थोड़ा सा गोटा लगा लेंगे। तो लटकन जो होते हैं ना उस तरह से फैब्रिक में हम इस तरह से बना लेंगे। देखिए इस तरह से हम पतला सा गोटा इस तरह से लगा लेंगे। मैंने बोला ना आपको फैब्रिक और गोटे की ज़रूरत पड़ेगी, ज़्यादा सामानों की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसी से ही बहुत अच्छे से सुंदर सी ड्रेस तैयार हो जाएगी। ये देखिए हमने गोटा इस साइड में लगा लिया कोनों में एक और बना के दिखाती हूँ। देखिए ट्रायंगल में ले लिया और इसको हमने थोड़ा सा छोड़ते हुए फैब्रिक को इस तरह से गोटा लगा लेंगे। तो इस तरह से हम तैयार कर लेंगे छोटे छोटे पीस, और ये पीस हम डोरी में अटैच कर देंगे। किस तरह से करना है वो भी मैं आपको बता दूंगी। अगर आप मेरी पूरी वीडियो देखेंगे, वॉच करेंगे तो आपको धीरे धीरे कर कर आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और स्टेप बाय स्टेप आपको ड्रेस बनाना आ जाएगी। देखिए बीच में हम सीधी साइड से ही रखेंगे, जिधर से हमने गोटा लगाया था ना उसी साइड से रखेंगे। और जो हमने देखिए फोल्ड करके इसको छोटा ट्रायंगल दे देंगे। देखिए बिल्कुल ही छोटा सा हो जाएगा और ये आपस में ज्वाइन करके स्टिच कर देंगे। जो खुला भाग है ना पूरा उसको स्टिच कर देंगे। तो दोनों साइड से हमें इसी तरह से स्टिच करना है। देखिए दो बार सिलाई ज़रूर फेरें ताकि कोनों से पक्की हो जाए सिलाई। जब आप ओपन करें ना तो आराम से ओपन हो जाए। देखिए एक और करके दिखाती हूँ आपको। तो दोनों चीज़ों में मैंने आपको दो बार करके दिखा दिया ताकि कोई भी डाउट नहीं हो। आपका कोई डाउट हो ना तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं आपके रिप्लाई ज़रूर करूँगी कि आपके डाउट को क्लियर करने का। देखिए हमने दोनों साइड ये लटकन लगा ली है और जो भी एक्स्ट्रा है उसको कट करके हटा दिया है। कट करके हटाने के बाद इसको ओपन इस तरह से करेंगे। देखिए इसको इस तरह से ओपन करेंगे ना तो ये आराम से हो जाएगा और कोनों पे सेट हो जाएगा। बहुत ही सुंदर सी डोरी तैयार होती है हमारी इस तरह की। आप चाहो तो मोटी मोती वगैरह भी लगा सकते हो, मोती वगैरह भी अच्छे लगते हैं लटकन में। तो दोनों साइड से इस तरह से ओपन कर लेंगे। बहुत ही सरल तरीके से मैंने आपको ये समझाया। अगर आपको पसंद आया है तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। ये देखो डोरी तैयार हो गई है। अब डोरी हमें इसमें लगानी है तो एक्स्ट्रा को कट कर लेंगे, एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे ना तो कमर पट्टी लगाना आसान हो जाएगी और फिनिशिंग के साथ भी लगेगी। तो देखिए मोटा मोटा हो जाता है ना, इस कारण मैं आपको इसको कट करने का सलाह देती हूँ ताकि आपकी कट करने से क्या होगा, देखिए हमारे फोल्ड करते समय ये ज़्यादा मोटा ना हो। अब डोरी को अंदर डालते हुए हमें स्टिच करना है, इक्वल ही स्टिच करना है, हमें ज़्यादा मोटा पतला नहीं करना है। एक सारी जिस तरह से हमने शुरुआत में करना है वैसे ही पूरा एंड तक करना है। शुरुआत में हमने फोल्ड कर लिया था, लास्ट में एक्स्ट्रा जो फैब्रिक बचा हुआ है उसको भी फोल्ड कर देंगे और डोरी पे स्टिच नहीं करना। बस ये दो एक बातों का ध्यान रखना होता है कमर पट्टी लगाते समय। ये देखिए सिंपल सी पट्टी लगाई है हमने, इसमें पूरे भी पट्टी नहीं लगाते, इसमें सिंपल सी पट्टी लगाएंगे ना तो भी आपकी फिनिशिंग के साथ लग जाएगी। ये देखिए हमारा घेर बहुत ही सुंदर सा तैयार हो गया है। हमने जो बचे हुए टुकड़ों से, बचे हुए कपड़ों से बनाया ना, वो फैब्रिक तैयार हो गया। अब चोली बना लेते हैं। ढाई इंच की चौड़ाई, साढ़े नौ इंच लंबाई के हमने फैब्रिक ले लिया है प्लेन। दोनों साइड से फोल्ड करते हुए आपस में जॉइन कर देंगे और इस पर हम गोटा वाली लेस हमारी ये लगा देंगे। अगर आप बिगनर हैं तो आप पहले इसको स्टिच कर लें और फिर गोटा पत, गोटा लगा लें, ठीक है, उससे भी ये सेट हो जाएगा। देखिए इस तरह से तैयार कर लेंगे।
और हमें आराम से ये पट्टी तैयार हो जाएगी। तो पट्टी तैयार होने के बाद देखिए इस तरह से तैयार सुंदर सी तैयार हुई है हमारी। प्लेन भी ले सकते हैं, प्रिंट वाली भी ले सकते हैं, आपकी इच्छा के अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। दो हिस्से में इसको बट कट कर लेंगे। कट करने के बाद आपस में रख के इसको वी शेप में स्टिच कर देंगे। तो ये आपकी चोली तैयार हो जाएगी लड्डू गोपाल जी के लिए। बहुत ही झटपट तैयार होती है चोली। इसको बनाने में ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं होती है, हर साइज़ के लड्डू गोपाल जी के ना आराम से बन जाती है। अब इसको घेर के साथ हम सेट कर देंगे। घेर को बीच में से मेजर कर लेंगे दोनों कोनों को मिलाते हुए और मार्क कर लेते हैं। मार्क करने के बाद ही लगाएं क्योंकि हम इस पर गोटा भी लगाने वाले हैं डोरी की जगह पे, ताकि वो लोग लुक और भी अच्छा सा आए। तो कोने से लगाना शुरू करेंगे गोटे को। देखिए इस तरह से नीचे के साइड ही लगाना है हमें, डोरी पे बिल्कुल भी सिलाई नहीं फेरनी है, नहीं तो वो अटक जाएगी, तो फिर आप लड्डू गोपाल जी को पहनाने में डिफ़िकल्टी होगी। और इसके साथ ही हम चोली भी मार्क करे हुई जगह पे बीच में बिल्कुल सेट करके लगा देंगे। तो ये पूरी ड्रेस हमारी तैयार हो गई है। अब हम मुकुट बनाना सिखाएंगे आपको। तो यहाँ तक अगर आपने वॉच करी है पूरी अच्छे से देखी है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना, और अगर हमारी वीडियो बनाई हुई है आपको पसंद आती है ड्रेस वगैरह तो कमेंट करके लाइक ज़रूर कर देना और बेल आइकन को ऑन ज़रूर कर लेना ताकि नोटिफिकेशन मिल जाए आपको, हमारी सबसे पहले वीडियो देखने का मौका मिल जाए और प्यारे प्यारे कमेंट करने का। तो देखिए हमें मुकुट के लिए पट्टी तैयार करनी होगी। तो हमने जिस तरह से चोली की नहीं तैयार करी थी ना, उतनी ही चौड़ाई लंबाई की हमने पट्टी ले ली है। आप चाहो तो इक्वल साथ साथ भी कर सकते हो और आप चाहो तो अलग अलग भी कर सकते हो, पर थोड़ी सी है ना चौड़ी बनती है मुकुट की पट्टी, इसलिए मैंने अलग से कर ली है। कभी कभी साथ भी कर लेती हूँ, कभी कभी अलग भी कर लेती हूँ, इस तरह से मैं बना लेती हूँ। तो आप चाहो ना तो एक साथ कर ले सक कर सकते हो। तो देखिए पहले स्टिच फेर लेते हैं ताकि ये निकले नहीं, पूरी फिनिशिंग के साथ बैठे। तो इसमें मैं आपको पूरा मुकुट बनाना सिखाऊंगी। तो देखिए इस तरह से हमने सेट कर लिया, अब इस पर गोटा भी लगा लेंगे। तो इस तरह से भी आप चोली की भी कर सकते हैं। पहले बिगिनर है तो आप पहले स्टिच कर लें पट्टी पे और फिर उसके बाद गोटा लगा लें। तो दोनों तरह से तैयार हो सकती है। बस ये है कि आपको बनाने की इच्छा होती है तो हर चीज़ सीखने के लिए टाइम लगता है, और टाइम लगता है तो फिर आप सीख ही जाते हैं। तो झटपट ड्रेस बनाने के लिए आप दोनों स्टेप को फॉलो कर सकते हैं। तो ये हमारी पट्टी तैयार हो गई है। अब कलकी तैयार करेंगे। कलकी के लिए हमने फैब्रिक ले लिया ढाई इंच का चौड़ाई और नौ इंच लंबाई का। तो इस तरह से प्रिंट वाला फैब्रिक ले लिया है और एक इंच की ये पट्टी ले ली है। इसको सीधी साइड पलट के उल्टी साइड से हम लगाना शुरू करेंगे। देखिए इस तरह से लगाएंगे, कोने से लेके पूरा नीचे तक तीनों साइड लगानी है हमें। तो कलकी बनाने के लिए ये फैब्रिक से ही बनाते हैं ना हम, तो इस तरह से बनाते हैं, कोने से लगाएंगे और इस तरह से। आप चाहो ना इसको फोल्ड करके डायरेक्ट भी लगा सकते हो, पर मैं दोनों कलर कॉम्बिनेशन रखना चाहती थी ना, इसलिए मैंने इस तरह से पट्टी तैयार करी है। आप भी चाहो तो इस तरह से कर सकते हो, बहुत ही सरल है और झटपट हो जाएगी ये भी तैयार। दो कलर की भी तैयार कर सकते हो, आपने दो कलर के लिए हैं फैब्रिक तो दो फैब्रिक से भी तैयार हो सकती है।
फैब्रिक से इसी तरह से तैयार करें जिस तरह से मैंने एक करके दिखा रही हूँ मैं आपको। तो इस तरह से कोने बिठा लेंगे। देखिए सुई अटका लेंगे ना तो वो कोन फैब्रिक हिलेगा नहीं ज़्यादा, आप घुमाओगे तो आराम से घूम जाएगा। तो इस तरह से चौड़ी आप अपने हिसाब से रख सकते हो। पाइपिंग टाइप हम लगा रहे हैं ये पट्टी, तो इससे क्या लुक बहुत ही सुंदर सा आएगा जब हम कलकी बनाएंगे। तो देखिए मैं यहाँ तक स्टिच कर लूँगी प्लेन फैब्रिक को और हमारी ये पट्टी तैयार हो जाएगी और इसको पलट के सीधी साइड कर लेंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही सरल तरीका होता है कलकी बनाने का। और कलकी में लंबाई हमने वित्ती ही रखी है, चौड़ाई भी वित्ती ही रखी है। अगर आपको पतली बनानी है तो इसकी चौड़ाई को कम कर सकते हैं। तो देखिए सीधी साइड इस तरह से पलटेंगे, ये देखिए कोने भी आराम से पलट जाएंगे, कोई डिफ़िकल्टी नहीं होगी। ये देखिए, और इसके साथ हम गोटा भी लगा लेंगे ऊपर के साइड। अगर आप बिगिनर है तो आप पहले स्टिच कर लें और फिर उसके बाद गोटा लगा लें। तो देखिए इस तरह से दोनों साइड से बन सकती है, आराम से बन जाएगी और इसको बनाने में आपको दिक्कत नहीं होगी। बस यहीं तक ही हम स्टिच करेंगे और फिर इसके बाद हम सुई धागे से स्टिच कर लेंगे इसको। तो मुकुट भी हमारा तैयार हो जाएगा कलकी वाला। बहुत ही सुंदर सा लगता है। पूरी ड्रेस तैयार करते हैं तो किसी भी तरह की डिफ़िकल्टी नहीं होती हमें। कोई चीज़ देखे कि हमने ड्रेस तैयार करी है, मुकुट दूसरा तैयार करें, तो कभी-कभी क्या होता है टाइम को थोड़ा लेके चलते हैं ना, तो वीडियो में क्या होता है ये चीज़ें भी ट्राई करते रहना चाहिए कि कभी-कभी पूरी ड्रेस भी बनाना चाहिए। तो वो लुक बहुत ही सुंदर सा आता है। आपने शुरुआत में बनाते हुए लड्डू गोपाल जी को देखा ही होगा, बहुत ही सुंदर सा लुक आया हुआ है लड्डू गोपाल जी की ड्रेस का और बहुत ही सुंदर से लग रहे हैं हमारे लड्डू गोपाल जी। अगर आपने नहीं देखा है ना तो लास्ट में मैं आपको शेयर करूँगी किस तरह का लुक आया है ड्रेस का और लड्डू गोपाल जी कैसे लग रहे हैं। तो देखिए इस तरह से आगे के साइड इसको सेट करते हुए और धीरे धीरे आप इसको भी गोटे को भी लगाते जाएं ताकि दोनों चीज़ें एक ही साइड लग जाएगी और बहुत ही सुंदर सी हमारे कलकी के लिए पट्टी तैयार हो जाएगी। कभी-कभी क्या होता है कोई चीज़ें दिखने में डिफ़िकल्टी लगती है पर बनाने में वो नहीं होती है। अगर आपने स्टेप फॉलो करते हैं तो ड्रेस बनाना तो बहुत ही ज़्यादा सरल लगता है मेरे को। और छोटे से लड्डू गोपाल जी के लिए तो ज़्यादा सामानों की ज़रूरत नहीं होती, भाव लेके चलेंगे उनकी सेवा का तो उनके लिए अपने आप ही वो ड्रेस बनवा लेते हैं जिस तरह से उनको पहननी होती है। कभी-कभी तो यही होता है कि कलर भी मेरे को समझ में नहीं आता ड्रेस बनाने का, और वो मेरे को थोड़ा सा सजेस्ट करते हैं तो मेरे को समझ में आ जाता है कि हाँ इस तरह का लुक बैठेगा ड्रेस का। देखिए हमारी ये पट्टी तैयार हो गई है। पट्टी तैयार होने के बाद इसको कलकी के लिए हम सेट कर लेते हैं। एक्स्ट्रा जो भी धागे कपड़ा है ना उसको कट करके हटा देंगे। और देखिए कलकी तैयार करना तो वो झटपट तैयार हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से छोटी छोटी चिन्हटें प्लेट्स डालेंगे इसमें इस तरह से।
देखिए आपस में जॉइंट करते हुए आप चाहे तो नीचे से भी पकड़ सकते हैं या फिर इसी तरह के रख सकते हैं। देखिए पास पास में हम प्लेट्स डालते जाएंगे और ये बिल्कुल हमारी सुंदर सी कलकी तैयार हो जाएगी। देखिए आप स्टिच भी कर सकते हैं इसको, अगर आपसे नहीं डली एक साथ है तो एक एक दो दो डालते हुए आप स्टिच कर लें तो ये आपसे वो भी डल जाएगी, ठीक है। तो मैं एक सार कर लूँगी इसको थोड़ा सा और इसको बांध दूँगी। आप चाहे स्टिच भी कर सकते हैं सुई धागे की मदद से, पर मेरे को बांधना सरल लगता है इसलिए मैं बांध देती हूँ उसको, और वो वैसे ही लुक देती है, खुलती नहीं है बिल्कुल भी। और दो एक बार फंदे दे देंगे इस पर धागे से, तो ये कलकी तैयार हो गई है। इसको मुकुट को आप झटपट बना सकते हैं, बस आपको क्रॉस में पट्टी को लेना है और तैयार हो जाएगी। कल की साइड में आप किसी भी साइड में लगा सकते हैं। देखिए हमारी ये ड्रेस पूरी ओवरऑल लुक ये है, तैयार हो चुकी है हमारी ड्रेस। कैसा लग रहा है आपको लड्डू गोपाल जी पहने में, कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, चैनल को शेयर ज़रूर करना। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।